हाई फ्रेंड्स मैं हूँ बंसिधर आर एंडी डिजिटल में आप सभी का बहुत-बहुत सभागत है फ्रेंड्स हमारे इस गूगल बिजनेस प्रोफाइल के सीरीज में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे बुकिंग लिंक या फिर वेडिंग बिजनेस भी है तो wedding invitation में हम भी appointment लेते हैं makeup artist भी appointment लेता है bridal makeup जो है वह भी appointment लेते हैं ऐसे आज करेंड में products हो या services हो बहुत सारे लोग जो है by appointment prefer करते हैं तो ऐसे case में Google business profile में एक बहुत important features है जो है appointment या booking तो आप अगर appointment लेना चाहते हैं या फिर आप pre-booking लेना चाहते हैं तो उसका link जो है आप Google business profile पर आड़ कर सकते हैं बहुत सारे लोग इसके लिए बहुत सारे पैसा खर्चा करते हैं CRM लेते हैं बहुत सारे और भी सुप्टार यूज करते हैं लेकिन यह completely free है तो इसको बहुत सारे लोग करते हैं या फिर लोगों को नहीं पता है सो फ्रेंड्स आज आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपका Google business profile अगर आप न्यू आपका dashboard यूज कर रहे हैं या फिर पूरा ने दोनों में मैं आपको बताऊंगा कि आपको appointment link कैसे आर करें हो सकता है आपका appointment link को या फिर booking link से उसको मैं प्राक्टिकाली आर करके इखाऊंगा वीडियो बहुत है इंट्रेस्टिंग होने वाला है आपको बने रहना होगा मेरे साथ इस वीडियो के एंड तो मैं अभी आपको स्क्रीन पर आ चुका हूँ आपको सबसे पहले जो है आपको आपका गूगल विजनस प्रोफाइल पर लॉग इन हो जाना है अब यह जो प्रोफाइल आपको दिख रहा है यह new dashboard है आपके पास हो सकता है new dashboard आप यूज कर रहे हैं तो आपको ऐसे दिखेगा अगर आप पु लिखा हुआ है आपको एक booking पे क्लिक करना होगा जैसे आप booking पे क्लिक करेंगे यह देखिये booking लिखा हुआ है second line पे third so booking पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते है एक new page open हो गया अभी यह जो new page open होगा यहाँ भी लिखा हुआ है links to your online booking tools तो अभी आप मालजिए कि कोई आपने online booking tools लिया है जैसे कोई आपने CRM लिया है तो उसका link आप यहाँ पर add कर सकते हैं यह देखे मैंने अल्री WhatsApp Business का link यहाँ पर डाला हुआ है यहाँ पर हो सकता है आप कोई CRM टूल लिये हो कोई apps लिये हो booking के related उसका link आप यहाँ पर दे सकते हो आपके WhatsApp Business के link दे सकते हो आपके website में आपने booking के related कोई form क्रेट किया हुआ है उसका URL यहाँ पर दे सकते हो यहाँ यहाँ पर आपको simple यह देखे जो pencil बटन है उसमें आपको click करना है यहाँ पर मैंने मेरे WhatsApp का link दिया हुआ है Business WhatsApp का तो यहाँ पर आपको link आपको simple copy paste करके यहाँ पर आपको save कर दे रहा है इतना simple है friends वो link आपको बनाना पड़ेगा आपका link जो है मैं यहाँ पर एक demo दिखाया तो आपका link आपके ही साब साब को डालना पड़ेगा लेकिन तरीका यह है friends तो यहाँ पर simple है bookings पर क्लिक करके आपको यहाँ पर edit करना है यहाँ पर जैसे एक link आपको डाला हुआ है दूसरा link आपको आट करना है तो another link देखे ऐसे आ गया और यहाँ पर bookings url यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपका new business account है या new dashboard है यहाँ पर आपको आपर मैंड लीक कैसे आट करना है अभी example आप पुराने dashboard यूज कर रहे हैं आप new dashboard पे comfortable नहीं है तो पुराने dashboard यहाँ आपके सामने है यहाँ पर आपको यह देखे left side पे info लिखा हुआ है यह info वाले section पर आपको करना होगा click तो जैसे info पर आप click करेंगे appointment links लिखा हुआ है इस appointment links पे यहाँ पे जो pencil बटन है इसमें आप click करके यहाँ पे आप आपका जो भी appointment link होगा वो link यहाँ पे देखे आपको apply पे click करना है यहाँ पे मेरा already business profile का बिजनेस वाट सबका link हमने आड किया हुआ है आपका जो भी link होगा यहाँ पे आप आड करके apply पे simple click कर देना है अगर आप दो रखना चाहते हैं यह already एक आड है और एक आड करना चाहते हो यहाँ पे देखिए दूसरा भी आड कर सकते हैं इसमें आप click करके यहाँ पे डाल सकते हैं तो depends आपके इस तरीके से आप आपका Google Business Profile पे आपका जो है appointment link साब मतलब डाल सकते हैं या booking link डाल सकते हैं उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो please like, comment, share जरूर करना अगर आपको लगता है कि यह वीडियो आपके कुछ फ्रेंड्स के काम के है तो please थोड़ा सा उनको भी आप मादद करिये उनको यह वीडियो जरूर सेर करना अगर आपको लगता है कि मेरे चनल से आपको कुछ value मिलता है आपको important information मेरे चनल से आपको मिलता है तो प्लीज अगर आप हमारे चुनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस टाइब के important technical वीडियो हम आपके लिए तो लाते रहते हैं जैसे कि आपको पता है कि हम कोई भी paid course नहीं बेशते हैं सारे के सारे content जो है आपके लिए free of cost में लाते देते हैं तो इसके लिए मेरा request है प्लीज सब्सक्राइब कर लेना friends और keep learning फिर मिलते हैं friends अगले वीडियो में thank you so much friends, thank you for watching, have a good day friends